देखिए, ये वोट भारतीय जनता पार्टी ने झूठे जुमले और वादे करके लिया था, जनता को बहला फुसला के लिया था, अच्छे दिन का वादा करके लिया था। आज आप बता दिए, आप कहीं चले जाइए, कोई कहता अच्छे दिन है, अच्छे दिन के नाम पर एक मजाक बन गया है आज।
और अखिलेश यादव के प्रति तमाम व्यापारियों की आस्था और विश्वास है और भारतीय जनता पार्टी सिर्फ झूठ का उसको फैक्ट्री कहिए तो मैं मानता हूं भारतीय जनता पार्टी झूठ की फैक्ट्री है, इसके अलावा कुछ नहीं।
जनता ने जो उस आवेग में वोट दे दिया था, सत्रह में उत्तर प्रदेश सरकार बदल गई, लेकिन अब जनता को ये एहसास हो गया, हर वर्ग के साथ, व्यापारी हो, किसान हो, मजदूर हो, सभी लोग हो, उनको शिक्षित हो, बुद्धिजीवी हो, उनको एहसास हो गया है कि अगर सरकार चलाने का कोई कला जानता है तो समाजवादी व्यवस्था है और जिसके मुख्यमंत्री अखिलेश यादव होंगे। और इससे इतना ऊब गए हैं लोग कि आप वोट देने को कहेंगे भी तो इस सरकार को कोई वोट नहीं देगा।
क्या नाम है आपका?
हमारा नाम लक्ष्मण गुप्ता है, पूर्व प्रत्याशी नगर विधानसभा बलिया।
अच्छा, तो अ, क्या माहौल लग रहा है? व्या- व्यापारी मंडल से हैं आप तो?
आज की माहौल आपने खुद देखा, जितने व्यापारियों में उत्साह था उतना आज के पहले नहीं देखा जाता। आज व्यापारियों में ज़्यादा उत्साह है आदरणीय अखिलेश यादव को लेकर के, उनके प्रति एक उम्मीद है व्यापारियों में कि जो कि भारतीय जनता पार्टी के व्यापारी को कहा जाता था पहले, जैसा कि आज हमारे नेता ने भी कहे कि लोग कहते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के राज में सिर्फ उत्पीड़न के सिवा व्यापारियों को कुछ नहीं मिला है। चाहे उत्पीड़न के सवाल पर तीन बटा सात रहा हो, चाहे सात बटा सोलह रहा हो, चाहे इंस्पेक्टर राज रहा हो, चाहे तहबाजारी रहा हो, चाहे जीएसटी रहा हो, चाहे नोटबंदी रहा हो, ये भारतीय जनता पार्टी हमेशा व्यापारियों के ऊपर शोषण और जुल्म करने का काम किया है। इन तमाम चीज़ों से अगर किसी ने निजात दिलाया है तो सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टी है पूरे उत्तर प्रदेश और देश में, समाजवादी पार्टी है, जो व्यापारियों के हितों के बारे में सोचती है, उसके परेशानियों के बारे में सोचती है, उसके अंदर के जो परेशानी है उन तमाम बारों में सोचती है और उसका समाधान करती है। वो समाजवादी पार्टी है और हमारे नेता अखिलेश यादव हैं।
तो क्या लगता है कि अगर सत्ता में अखिलेश जी की सरकार आ जाएगी तो ये जो सारी समस्याएं आपने गिनवाई ये सब दूर हो जाएंगी?
आधे से अधिक उसमें दूर कर दिए। अगले बार सरकार में थे तो तीन बटा सात को स्थगित कर दिए थे, सात बटा सोलह इंस्पेक्टर राज समाप्त था, हमारे यहाँ तहबाजारी समाप्त था मुलायम सिंह यादव के राज में, और चुंगी समाप्त था। ये किसने किया? समाजवादी पार्टी ने किया।
तो अखिलेश
और इस बार जब सरकार बनेगी तो निश्चित रूप से व्यापारियों के लिए व्यापारी आयोग बना करके कई समस्याओं को समाधान के लिए हमारे नेता अखिलेश यादव ने उस व्यापारी आयोग बना करके सभी समस्याओं के एक मुँह समाधान करने का घोषणा किया है।
तो अखिलेश जी को फिर क्यों हटा के, सत्ता से हटा के योगी जी को लाया गया? जब जब उन्होंने सारी समस्याएं दूर कर दी थी, जनता के लिए इतना काम किया था, तो क्यों हटा दिया गया उनको?
हटे हटे कुछ ये सब तमाम साजिश के तहत और हिंदू मुसलमान के नारा दे करके, ये सब धर्म की बात करके व्यापारी और कहीं व्यापारी हमेशा सेकुलर होता है, व्यापारी सभी धर्म और जाति की बात करता है और अखिलेश यादव के प्रति तमाम व्यापारियों की आस्था और विश्वास है। और भारतीय जनता पार्टी सिर्फ झूठ का उसको फैक्ट्री कहिए तो मैं मानता हूँ भारतीय जनता पार्टी झूठ की फैक्ट्री है, इसके अलावा कुछ नहीं।
क्यों ऐसा बोल रहे हैं कि झूठ बोलती है? क्या क्या झूठ है?
सारे बात झूठ है, क्या नहीं झूठ है। जितना भारतीय जनता पार्टी बोलती है उसका एक भी उसका जो एजेंडा था उस पर कोई लागू उस पर नहीं हुआ है। इसलिए मैं झूठ
मतलब कि उन्होंने जितना जितना जो जो बोला है कि हमने ये किया वो सारा कुछ झूठ है।
बिल्कुल झूठ है। उसमें एक बात बताइए कि उसमें जो उन्होंने किया हो, जो उनका उनका एजेंडा में रहा उस पर उस पर लागू किया, कोई उनका ये काम नहीं है ज़्यादातर पर।
और अखिलेश जी की सरकार में सारा कुछ था, मतलब कि वो जितनी चीज़ें गिनवाते थे या उन्होंने महिलाओं के लिए कार्य किया, एक्सप्रेसवे बनवाए, मेट्रो स्टेशन या जो भी चीज़ें थी जो उन्होंने बोला क्या वो सारे काम हुए?
बिल्कुल, समाजवादी पार्टी एक ऐसी पार्टी है, एक विचारधारा की पार्टी है, सिर्फ वोट की राजनीति समाजवादी पार्टी नहीं करती है। और समाजवादी पार्टी इसलिए झूठ नहीं बोलती है कि झूठ बोलना भी समाजवादी पार्टी हमारे नेता इसको एक अपराध की दृष्टि से दृष्टि से देखते हैं, इसलिए झूठ नहीं बोलते हैं। जो उनके घोषणा पत्र में छपेगा वो निश्चित रूप से मान के चलिए उसको हर हाल में पूरा करना है। और समाजवादी झूठ नहीं बोलती है। जो उन्होंने विकास का काम किया उत्तर प्रदेश में किसी नहीं किया, जितना उत्तर प्रदेश में विकास आपने देख रहे हैं, जितना सड़क नाली विश्वविद्यालय बलिया में जाइए, विश्वविद्यालय से लेकर के जनेश्वर मिश्रा पार्क से लेकर के जितना वहाँ विकास है सब कुछ समाजवादी पार्टी का है, किसी दूसरे ने काम नहीं किया है। आज भारतीय जनता पार्टी के जाएंगे, आज सरकार है, आज वहाँ योगी जी मुख्यमंत्री हैं, आज जाकर के बलिया की हालत देखते बजबजाती हुई नालियाँ हैं, टूटी हुई सड़कें हैं, सभी तमाम तमाम विद्यालयों की हालत खराब है और कुछ भी नहीं बना। जनेश्वर मिश्रा का एक ये पुल तक ये लोग नहीं बना पाए पुल का, तो ये क्या बना सकते हैं। हमारे नेता अखिलेश यादव ने कई हजार कई सौ करोड़ लगा करके जनेश्वर मिश्रा का पुल बना। ये हमारे नेता अखिलेश यादव हैं जो विकास के लिए निरंतर सोचते हैं, गरीबों के लिए सोचते हैं, बेबस परेशान लोगों के लिए सोचते हैं, मजदूरों और बे, जो बेजुबानों के लिए सोचते हैं, हमारे अखिलेश यादव सोचते हैं, छात्र और नौजवानों के लिए सोचते हैं, किसान व्यापारियों के लिए सोचते हैं। ये हमारे नेता अखिलेश यादव का विचारधारा है।
व्यापारियों की बात करें तो व्यापारियों के क्या मुद्दे हैं इस वक्त, किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है उनको?
व्यापारियों को आज आए दिन लूटपाट हो रहा है। व्यापारियों को तमाम अभी तीन बटा सात जो ईसी एक्ट है उसको भी भारतीय जनता पार्टी ने बहाल कर दिया, जो सबसे काले कानून है, सबसे बड़े कालू का, काले कानून है उसमें, जिसमें डकैती चोरी में अपना जमानत हो जाता है और तीन बटा सात में अगर जब अगर मुलजिम हो गया आदमी तो उसकी जमानत नहीं होती है और यह बहाल करते हैं जब भारतीय जनता पार्टी के लोग। इससे बड़ा क्या हो सकता है? भारतीय जनता पार्टी से कोई व्यापारी खुश नहीं है।
तो माहौल क्या लग रहा है कि प्रदेश में क्या वापस से अखिलेश की सरकार वापस आ जाएगी?
बिल्कुल बिल्कुल अखिलेश यादव की सरकार बनेगी और इस सरकार ने जो हमारे साथ कुकर्म किया है, नोटबंदी लगा करके, जीएसटी लगा करके, लॉकडाउन लगा करके जो व्यापारियों को उत्पीड़न किया है लॉकडाउन में, जो व्यापारी सबका निर्वहन करता है, जिसके घर में रो, दाल रोटी चावल पहुंचाता है, उन व्यापारियों को, निरपराध व्यापारियों को मारा गया, पीटा गया, उनकी दुकानों को उनको चालान किया गया। ये तमाम व्यापारी उसका बदला लेंगे।
अच्छा, तो और भी कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। आप बताइए, क्या नाम है आपका?
मून जी।
कहाँ से हैं?
बलिया से।
बलिया से हैं।
बताइए पूरा।
व्यापारी हैं आप भी?
नगर अध्यक्ष समाजवादी पार्टी के बलिया के।
तो आज आप भी आए थे व्यापारी महाकुंभ में, जो अखिलेश जी ने बयान दिया उस पर क्या कहना चाहेंगे?
अखिलेश ने जो बयान दिया है बिल्कुल सत्य बयान दिया है। हम यहाँ पे बेरोजगारी, महंगाई, भूखमरी, शिक्षा, सड़क, कोई काम नहीं हो पा रहा है।
मतलब कि योगी जी से बिल्कुल असंतुष्ट नजर आ रहे हैं आप?
पाँच सौ परसेंट असंतुष्ट है हम लोग, आम जनता संतुष्ट है।
और अखिलेश यादव की सरकार आएगी तो ये सारी चीज़ें दूर हो जाएंगी?
अब नेताजी ने पहले अपना सरकार चलाया है, उनका हम लोग देखें कार्यशैली, उन पर विश्वास बनता है कि वो अच्छा काम करेंगे।
तो पहले तो सत्ता पे वही थे, तो कैसे वो बदल गए?
कौन?
सत्ता में पहले अखिलेश यादव जी थे, तो कैसे उनको बदल करके फिर योगी जी को लाया जब उन्होंने अच्छे काम किए थे?
वही हिंदू मुस्लिम की बात,
मतलब कि सिर्फ हिंदू मुस्लिम करके जीते हैं।
मोदी जोगी जी, मोदी जी सारी पीएम थे, उनकी लहर में ये बदलाव हुआ है।
अच्छा ठीक है, तो कुछ और लोग मौजूद हैं यहाँ पे, इनसे बात करेंगे और जानेंगे। आ, आप बताइए अपने बारे में, कहाँ से हैं आप?
मुझे परवेज़ रोशन कहते हैं, बलिया से हूँ। मैं समाजवादी साहित्य पूर्व अध्यक्ष हूँ। आपने सवाल किया इन लोगों से, व्यापारी, हम भी व्यापार करते हैं। आज का व्यापार हमारी व्यापार की तरफ मशीन है, मशीनों बिजनेस करते हैं हम हैं कृषि मशीनों का और दुआ काम करते हैं।
किस चीज़ का व्यापार करते हैं?
अब उसमें आज मामला सबसे बड़ा है, हमारा कंज्यूमर बिल्कुल गरीब हो गया है। रोज़गार, सरकारी नौकरियां छूट गई, प्राइवेट नौकरियां छट गए, कारोबार छूट गया, रोज़गार छूट गया, घर किसान की खेती की आमदनी छूट गई, उनके साथ धोखा गया। जब कंज्यूमर परेशान है तो व्यापारी जो है बहुत बुरे हाल में है। व्यापारी का व्यापार टूट रहा है, जिन लोगों की पूंजी आधी हो गई है, महंगाई इतनी बढ़ गई कि व्यापारी जो कम पैसों में सामान मंगवाता था अब वो दुगने तिगुने पैसे मंगवाता है और बिक्री कम हो गई है।
पहले अखिलेश की सरकार में क्या महंगाई नहीं थी?
नहीं, अखिलेश में पैसों का टर्नओवर था, मजदूर को मजदूरी मिलती थी, किसान को खेती का पैसा मिलता था, नौकरियां मिलती थी, रोजगार मिलता, सबको मन, मनी का वो था, टर्नओवर था, और पैसा जब घूमता है तो गरीब भी खुशहाल होता है, मजदूर भी, व्यापारी भी, किसान भी। इस सरकार ने पैसों का चलन रोक दिया और कुछ लोगों को देश का पैसा दे दिया, चाहे वो अडानी हो, अंबानी हो या गुजरात के कुछ महाबली हो, सब पैसा देश का उनको है। किसान जो लोग ट्रेन पे चलते थे, गरीब आदमी, उनको टिकट नहीं मिलता है, ट्रेनें नहीं मिलती हैं, ट्रेनें बंद कर दी आज गरीब परेशान है, बीमार है, कंज्यूमर परेशान है, उसकी औकात उसके पास है नहीं कि दवा खरीदे, सामान खरीदे। आज उसके बच्चे पढ़ नहीं पा रहे हैं, लिख नहीं पा रहे हैं, इतना धनाढ्य नहीं है कि उसका बच्चा कोई अच्छी डिग्री ले ले। इसलिए सारे समाज, सारे कंज्यूमर, सारा वर्ग परेशान है। आर्थिक स्थिति देश की बड़ी ख़राब है, तो व्यापारी भी उसी में परेशान है, और ऊपर से जीएसटी की मार है।
तो आ, क्या लग रहा है आपको, आपने इतना कुछ बताया, तो किसकी लहर लग रही है? क्या अखिलेश यादव आप?
हम ऐसी सरकार चाहते हाँ जी हाँ, जनता ने जो उस आवेग में वोट दे दिया था, सत्रह में उत्तर प्रदेश सरकार बदल गई, लेकिन अब जनता को ये एहसास हो गया, हर वर्ग के साथ, व्यापारी हो, किसान हो, मजदूर हो, सभी लोग हो, उनको शिक्षित हो, बुद्धिजीवी हो, उनको एहसास हो गया है कि अगर सरकार चलाने का कोई कला जानता है तो समाजवादी व्यवस्था है, और जिसके मुख्यमंत्री अखिलेश यादव होंगे। और इससे इतना ऊब गए हैं लोग कि आप वोट देने को कहेंगे भी तो इस सरकार को कोई वोट नहीं देगा।
अच्छा, तो मतलब आपको लग रहा है कि वापस से सत्ता में अखिलेश जी आएंगे?
अखिलेश का हवा है, लहर चल रही है, अखिलेश की लहर चली है। आम जनता बोल, किसान बोल रहा है, मजदूर बोल रहे हैं, खेतिहर बोल रहा है, छात्र बोल रहे हैं, ये टीईटी के रिजल्ट आउट हो जा रहे हैं, ये लाखों लड़के जो सड़कों पर लड़कियां घूम रही हैं, छात्र, ये सब बोल रहे हैं।
पर योगी जी तो कहते हैं कि वो बहुत रोजगार दे रहे हैं, इतनी सारी वैकेंसी निकाल रहे हैं,
अरे हम भी कह देंगे साहब कि हमने बहुत लखनऊ में बांट दिया, झूठ बोलना एक कला है।
रोजगार योजनाएं भी चला रहे हैं,
योजना में सब फेल हो जा रही है, एग्जाम ले रहे हैं, लीक हो जा रहा है, खत्म हो जा रही है,
लीक हो जा रहा है, इसीलिए तो पेपर कैंसिल करा के वापस से पे, पेपर करा रहे हैं।
वो पेपर होगा ही नहीं, ना वक्त ख़त्म हो जाएगा। अरे आपका प्रशासन है, आपका शासन है, आपको चाहिए कि इतनी टाइट परीक्षा ले कि लड़कों को रोज़गार मिले। ये बार बार लिखो ना,
क्या पहले अखिलेश की सरकार में पेपर लीक नहीं होता था या वैकेंसियां जो थी वो बिक नहीं जाती थी?
नहीं नहीं बिकती थी और रोज़गार मिले हैं। सबसे बुरा हालत जो है छात्रों का, नौजवानों का, आम आदमियों का रोज़गार सबसे दूर भाग रहा है और भुखमरी के लोग शिकार हुए। पाँच किलो दस किलो गेहूं खिला के, चावल खिला के हमारी आदतों को क्यों ख़राब किया जा रहा है? हमको काम दीजिए, ऐसा दान नहीं देना चाहिए, काम कराइए और रोज नौजवानों को रोज़गार दीजिए। जब नौजवानों को रोज़गार मिलेगा तो व्यापारी भी खुश होगा, किसान भी खुश होंगे और लोग काम करना सीखेंगे।
तो यहाँ पे कुछ और लोग मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। आप अपना नाम बताइए।
जी, विशाल गुप्ता,
क्या काम करते हैं?
मेडिकल ट्रेडिंग।
अच्छा, तो आप भी यहाँ पे आए हुए थे, तो क्या लगता है माहौल क्या है?
माहौल जो है बहुत ही अच्छा रहा आज का दिन, जो लखनऊ में जो व्यापार सभा को लेकर मीटिंग रही है और यहाँ का जो जन जनता की जो संख्या देखकर लगा कि हाँ भाई 2022 में अखिलेश जी का आ, चुनाव जीतने का जो है रहेगा।
और जो भी कुछ रहा बहुत अच्छा रहा सब कुछ।
तो आप भी अखिलेश जी के समर्थन में योगी सरकार के कामों से खुश नहीं है क्या?
देखिए, जब अपनी सरकार, जब जो भी सरकार होती है सब अपने अपने तरीके से काम करती है। हम किसी के लिए नहीं बोल सकते कि उसने गलत किया कि उसने सही किया, सब अपने अपने तरीके से सब काम करते हैं।
तो आप किसके समर्थन में हैं?
मैं अभी किसी के समर्थन में नहीं हूँ, जब सरकार आएगी जब बताएंगे किसके।
तो वोट किसको देंगे? वोट तो देते होंगे।
नहीं मैं, हाँ नहीं मैं वोट देता हूँ, मैं बताऊँगा नहीं किसको देता हूँ। <laughs> बाकी हमारे अध्यक्ष जी हैं, इनका लीजिए।
ठीक है। हाँ बताइए, अपना नाम क्या है आपका?
मैं मनोज गुप्ता, प्रदेश सचिव, समाजवादी व्यापार सभा, उत्तर प्रदेश।
अच्छा, तो अखिलेश जी ने जो बयान दिया उस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर आज लोगों की आवश्यकता पहले रोटी है, कपड़ा है और उसका रोजगार है। रोजगार न मिलने से पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर स्थिति इतनी ख़राब है। मेरे आगरा शहर में यह जूते का व्यवसाय है, चार से पाँच हज़ार कारखाने जूते के बंद हो चुके हैं। आप सोचिए कि जिन परिवारों के कारखाने बंद हो गए हैं उनकी रोजी रोटी दो साल से कैसे चल रही होगी। स्थिति इतनी भयानक है। अगर भाजपा सरकार अगर इसी अपने मुद्दों पर चलती रही तो मैं निश्चित बता रहा हूं कि उत्तर प्रदेश तो छोड़िए, पूरे हिंदुस्तान में इसका सफाया हो जाएगा।
अच्छा, तो व्यापारियों को और किन दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है जिसका समाधान आप लोग चाह रहे हैं सरकार से?
देखिए, सबसे पहले भाजपा सरकार ने जो वादे हमको किए थे, किसी भी वादे पर खरी नहीं उतरी है। व्यापारियों को सरेआम वो चोर कहते हैं। आप ये बता दीजिए कि रुपया काला सफ़ेद किसका होता है? मेरा लेन देन काला और सफ़ेद होता है। जिस तरह से जीएसटी और नोटबंदी लागू की गई, बिना व्यापारियों को भरोसे में लिए गए। जीएसटी से आज पूरे देश का बाजार प्रभावित है। उद्योगों की स्थिति ये है कि आज लोगों के पास काम नहीं है, सबकी इनकम आधी रह गई है और लोगों की जो कमाइयाँ वो आधी हैं। और आप देखिए दूसरी तरफ महंगाई डबल हो गई है। घर चलाना कितना दुर्भर हो रहा है। जिस सिलेंडर के लिए ये कपड़े फाड़ते थे रोड पर खड़े होकर भारतीय जनता पार्टी, आज देखिए वो सिलेंडर एक हज़ार रुपये का है। एक आम गृहिणी का घर चलाना कितना मुश्किल है आप सोच सकते हैं, उसके ऊपर कितना वजन पड़ रहा है। ढाई से तीन हज़ार हर परिवार के ऊपर वजन है, लेकिन उसकी इनकम आधी है और महंगाई डबल है। इसलिए पूरा पूरा उत्तर प्रदेश के अंदर आम आदमी, आम जनता, किसान, मजदूर, व्यापारी आज आशाभरी निगाहों से अखिलेश यादव जी की ओर देख रहा है, क्योंकि 2012 से 2017 का उनका शासनकाल स्वर्णिम काल था। चाहे उद्योग हो, धंधा हो, किसान हो, रोजगार हो, बेरोजगार हो, शिक्षा हो, सबसे ज़्यादा छात्रों के लिए उन्होंने काम किया। एक बच्चे को लैपटॉप देना, आप सोचिए कि उस बच्चे की शिक्षा को आगे बढ़ाना है, उसके भविष्य को संवारना है।
लैपटॉप तो लैपटॉप और स्मार्टफोन तो योगी जी ने भी देने का ऐलान करा है और वो शुरू भी हो गया है।
मैं आपकी जानकारी में दे दूं, उन्होंने डाटा फ्री और लैपटॉप फ्री देने का वादा किया था। साढ़े चार साल में अभी क्या मिला लोगों को, आप बता दीजिए। अब साढ़े चार साल बाद देंगे, पाँच साल बाद देंगे, जो साढ़े चार साल में नहीं कर पाए। इलेक्शन है, वादे बहुत करेंगे। अगर उनका आप घोषणा पत्र उठा लीजिए तो उनके घोषणा पत्र की कितनी योजना लागू हुई है आप देखिए, नब्बे परसेंट योजनाएं धरातल पर लागू नहीं है।
और अखिलेश जी ने जितने वादे किए थे, क्या वो सारे वादे पूरे हुए?
अखिलेश जी के सारे वादे जब इलेक्शन हुआ था, एक एक वादों को गिनाया गया था। मैं स्वयं इसका गवाह हूँ, सारे वादे पूरे हुए थे। अगर कोई वादा पूरा ना हो तो जनता बताए कि कौन सा वादा। देखिए, उन्होंने रोज बेरोजगारों को पेंशन देने का वादा दिया, लैपटॉप दिया, छात्रों को उन्होंने छात्रवृत्ति दी।
अगर वादे पूरे हो गए थे तो वापस में उनको सत्ता से हटा करके क्यों योगी जी को सत्ता पे ला दिया गया?
देखिए, ये वोट भारतीय जनता पार्टी ने झूठे जुमले और वादे करके लिया था, जनता को बहला फुसला के लिया था, अच्छे दिन का वादा करके लिया था। आज आप बता दिए, आप कहीं चले जाइए, कोई कहता अच्छे दिन है, अच्छे दिन के नाम पर एक मजाक बन गया है आज। तो यही सब कारण थे, जब आप झूठ और बहला फुसला कर वोट लेते हैं तो आपका शासन लंबा नहीं चलता। आगे आने वाला समय पूरे हिंदुस्तान में भाजपा नेस्तनाबूत हो जाएगी।
तो लोगों से बात करके पता चला कि अखिले योगी सरकार से बहुत ही नाखुश नज़र आ रहे हैं सब और आगे आगामी इलेक्शन में अखिलेश यादव मुख्यमंत्री के तौर पर नज़र आ सकते हैं। ऐसी और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए UP First.